नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों आज फाइनेंशियल वर्ल्ड के साथ जुड़ी हुई एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज को डिस्कस करने वाले हैं। This one is about repo rate. This one is not just about repo rate, it is also about Reserve Bank of India की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है। अगर आप मई 2022 से अभी तक का समय देखें तो इन लगभग 11 महीनों में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एमपीसी जो है उन्होंने पॉलिसी रेट को 2.5% से इंक्रीज किया इन 11 महीनों में, एक साथ नहीं लेकिन धीरे धीरे करके। अभी जो लेटेस्ट खबर आई है वो ये है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एमपीसी ने रेपो रेट को चेंज नहीं किया है। 6.5% था, अभी भी ये 6.5% ही है। By the way repo rate के बारे में आप जानते होंगे कि सेंट्रल बैंक जब दूसरी बैंक्स को पैसे देती है, लोन देती है शॉर्ट टर्म के लिए, तो जो इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाता है उसको हम कहते हैं रेपो रेट। और रेपो रेट जो है वो बेसिकली हमारी जो भी रिटेल लोन्स हैं, मैं आप जो भी लोन्स पे कर रहे हैं या फिर जो भी लोन्स हमने बैंक से ली हैं, तो उसका इंटरेस्ट रेट जो है ये भी अप एंड डाउन होता है जब भी रेपो रेट में कोई चेंजेस आते हैं तब। तो पूरी इकोनॉमी के ऊपर इसकी एक इम्पैक्ट आती है। That's why इस प्रकार की आइटम्स जो हैं, न्यूज़ आइटम्स जो हैं, वो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रेपो रेट को चेंज नहीं किया तो this was a big surprise for the financial market, क्योंकि फाइनेंशियल मार्केट में ये बात चल रही थी कि रेपो रेट 6.5% है तो शायद 6.75% हो जाए या फिर 6.85% हो सकता है, ऐसी बातें चल रही थी। मींस बेसिकली लोगों को यही लग रहा था कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एमपीसी जो है ये बाई मंथली पॉलिसी में रेपो रेट को इंक्रीज करेगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। एमपीसी के जो छह मेंबर्स हैं, एमपीसी यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, अब इन छह मेंबर्स के बारे में थोड़ी एक बेसिक चीज मैं बता दूं। ये जो एमपीसी होती है दोस्तों, इनमें जो छह मेंबर्स होते हैं इसमें से तीन मेंबर्स जो होते हैं वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के होते हैं, ठीक है, और बाकी के जो तीन मेंबर्स होते हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंटेड तीन मेंबर्स होते हैं, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर हैं वो भी ये छह मेंबर में से एक मेंबर होते हैं। अब डिसीजंस जो है वो जनरली डिस्कशन से लिया जाता है और वोटिंग का भी एक प्रावधान है कि इन केस अगर तीन लोग कहते हैं कि रेपो रेट को इंक्रीज किया जाए, तीन कहते हैं कि रेपो रेट को डिक्रीज किया जाए, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा? टाई वाली सिचुएशन में जब ऐसी सिचुएशन होती है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर हैं उनका जो भी डिसीजन होगा उसको फाइनल माना जाएगा। कब? जब टाई वाली सिचुएशन होती है, ओनली then, right. बाकी तो आप देख सकते हैं कि जनरली डिस्कशन से ही इजीली डिसीजंस लिए जाते हैं, और ये वाला डिसीजन जो लिया है कि पॉलिसी रेट या फिर बेंचमार्क रेट या फिर रेपो रेट को चेंज नहीं किया जाएगा, तो ये यूनैनिमस डिसीजन था, यानी कि छह के छह मेंबर्स ने ये बताया कि हमें इसमें कोई भी बदलाव जो है वो नहीं करना चाहिए। By maintaining status quo on interest rates for the first time in 11 months, जैसे मैंने आपको बताया कि 11 महीने में पहली बार ऐसा हुआ है कि इंटरेस्ट रेट में बदलाव नहीं हुआ है। अब दोस्तों ये चीज़ें जो हैं वो क्यों की जाती हैं? It's all about demand and supply. Economics की या फिर इकोनॉमी की बहुत ही बेसिक एक चीज़ है, राइट। I am sure आपको पता होगी या फिर पता होनी भी चाहिए, लेकिन हो सकता है कि कुछ हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो पहली बार ऐसी चीज़ों को देख रहे हो, तो उनको समझाने के लिए बहुत ही क्विकली मैं आपको बता दूं कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो डिमांड एंड सप्लाई पर चलती हैं। अब इन्फ्लेशन जो है उसको कंट्रोल करने के लिए रेपो रेट को इंक्रीज किया जाता है। शायद आपको ये बात समझ में ना आई हो, let me give you an example. मान लीजिए कि मैं आपको ये बताऊं कि आपको दिल्ली से मुंबई आना है, मुंबई में आपको वहां पर मिलूंगा, आपको मैं बुला रहा हूं, आप मुंबई आ जाइए और फिर मैं आपको जी पे करके 500 रुपीज़ देता हूं। आपके पास पैसा ही नहीं है, आपके पास बस ये 500 रुपये हैं, और मैं आपको कहता हूं कि ये रखो 500 रुपये और आप दिल्ली से मुंबई आ जाओ। अब अगर मैं आपको सिर्फ 500 रुपीज़ दूंगा तो आप क्या करेंगे? आप रेलवे की जो जनरल क्लास की टिकट है वो निकालेंगे, और क्योंकि आपके पास बहुत ही कम पैसे हैं, तो पैसे जब आपके पास कम है तो पैसों की वैल्यू जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हो गई, राइट। यही सिचुएशन है, राइट। दिल्ली से मुंबई आपको आना है, लेकिन इस बार मैं आपको कहता हूं कि ये लीजिए 50,000 रुपीज़, राइट। कोई चिंता मत कीजिए, I am not going to ask you for the हिसाब, पूरे भी पैसे खर्च हो गए कोई बात नहीं, हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं, आप बस आ जाइए। तो अगर आपको मैं 50,000 रुपए दूं तो आप क्या करेंगे? आप फ्लाइट की टिकट लेंगे, राइट, कैब में जाएंगे एयरपोर्ट, फिर एयरपोर्ट पर अगर आपको थोड़ी भी भूख लगी तो आप कुछ खा लेंगे, because you have 50,000 rupees, total 50,000 का बजट है, आप ईजिली आ जाएंगे, तो भी आपकी जेब में बहुत सारे पैसे बचेंगे। या हो सकता है आप शॉपिंग भी कर लें कुछ। तो you see, जब पैसों का फ्लो बढ़ गया तो उसकी वैल्यू कम होगी, और पैसे जब कम थे तो इसकी वैल्यू ज्यादा थी। Same thing happens in the market as well, कि जब मार्केट में पैसों का फ्लो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, let's say loan जो है बहुत ही सस्ते दर में अगर अवेलेबल हो जाती हैं, बैंक्स जो हैं वो आपको कह रहे हैं कि आइए पैसे लेकर जाइए, राइट, हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं, पैसों का फ्लो बहुत ज़्यादा है, तो पैसों की वैल्यू जो है वो कम हो जाती है, तो चीज़ें जो है वो महंगी हो जाती हैं। तो जब महंगाई होती है या फिर महंगाई बढ़ने लगती है तो कंट्रोल करने के लिए क्या किया जाता है? पैसों के फ्लो को कंट्रोल किया जाता है। तो रेपो रेट यानी कि इंटरेस्ट रेट को जब इंक्रीज करेंगे तो पैसों का फ्लो जो है वो कम हो जाएगा। This is how it works. ये बहुत ही एक बेसिक चीज मैंने बहुत ही कम समय में एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, लेकिन आपको एक आइडिया जो है वो मिल गया होगा। अभी तक क्या था कि इन्फ्लेशन जो है यानी कि महंगाई जो है ये कंसर्न था, ये चिंता का विषय था। अब reserve bank of india को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक टारगेट दिया है कि इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई जा महंगाई का जो रेट है वो 4% होना चाहिए। मैक्सिमम जो है इसकी सीलिंग है 6%, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और मिनिमम जो है 2%, इससे कम नहीं होना चाहिए। तो 2% से 6% के बीच में आपको इन्फ्लेशन के रेट को रखना है। लेकिन पिछले कुछ समय से क्या हमें देखने को मिल रहा है कि इन्फ्लेशन जो है वो 6% से भी ज़्यादा है, यानी कि जो अपर लिमिट है उससे भी ज़्यादा इन्फ्लेशन हमें देखने को मिल रहा था या फिर आज भी देखने को मिल रहा है।
तो अभी तक पिछले लगभग डेढ़ साल दो साल से जो पूरा टारगेट था reserve bank of india का वो यही था कि आप इन्फ्लेशन को कम कीजिए, सेवन परसेंट एट परसेंट तक पहुंच गया था। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि इन्फ्लेशन जो है वो तो चिंता का विषय है, लेकिन अभी तक सिर्फ इन्फ्लेशन पर टारगेट किया जा रहा था, लेकिन अब जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है उसको ज्यादा फोकस मिला है इस बार की मीटिंग में, right. Financial stability concerns outweighed those surrounding inflation के इन्फ्लेशन से भी ज्यादा इंपॉर्टेंस जो है वो इस बार फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को दिया है। और reserve bank of india ने यह भी बताया है कि ये एक प्रकार का पॉज बटन हमने दबाया है। इसका मतलब ये नहीं है कि अब इजी मनी एरा फिर से आ जाएगा। अगेन इसका मतलब ये होता है कि ऐसा मत समझ लीजिए कि हमने रेपो रेट को चेंज नहीं किया है तो रेपो रेट अब कम होता जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। शक्तिकांता दास साहब ने स्पेसिफिकली ये बताया है कि we want to emphasize and drive home the point that it is a pause for this meeting. Don't take it as a pause for several meetings in the future और for all times to come. इसका मतलब यह है कि हम आने वाले समय में अगर जरूरत पड़ी तो इस रेपो रेट को इंक्रीज भी कर सकते हैं। इसको ऐसा मत समझिएगा कि आने वाले समय में रेपो रेट जो है वो अब कम होता जाएगा, नहीं, right, don't take it like that. Future में इंक्रीज भी हो सकता है। स्पेसिफिकली शक्तिकांता दास साहब ने ये चीज बताई है। उन्होंने ये भी बताया कि फाइनेंशियल मार्केट जो है वो पिछले कई समय से वॉलेटाइल चल रही है, शेयर मार्केट ऊपर जा रही है, नीचे आ रही है, same thing goes with financial market. तो ऐसे वॉलेटिलिटी जो है वो काफी ज्यादा देखने को मिल रही है। इन्फ्लेशन आउटलुक जो है वो धीरे धीरे मॉडरेट होता जा रहा है, ऐसा भी उन्होंने अपने स्टेटमेंट में कहा। उन्होंने ये भी कहा कि इन्फ्लेशन जो है वो परसिस्टेंट रहा है, परसिस्टेंट यानी कि एक बहुत ही जटिल रहा है इन्फ्लेशन पिछले कुछ महीनों से। The reason is supply chain में डिसरप्शन, कोविड नाइनटीन की वजह से सप्लाई चेन डिसरप्ट हुई थी, फिर क्रूड ऑयल की प्राइस में अप्स डाउन्स, खास करके अप्स हमें देखने को मिले आफ्टर कोविड नाइनटीन, और युद्ध की वजह से ग्लोबल कम्युनिटी की प्राइसेस जो हैं वो भी ज्यादा इंक्रीज हो गई। तो ये तीन बड़े फैक्टर्स हैं, ग्लोबल फैक्टर्स हैं, जिनकी वजह से इन्फ्लेशन जो है वो ज्यादा रहा। अब फरवरी का आंकड़ा देखिए, 6.44%, जो 6% की अपर लिमिट है उससे 0.44% ज्यादा, which is high of course. और उन्होंने ये भी बताया कि जो फूड प्राइस है उसकी वजह से ही इन्फ्लेशन जो है वो हमारे देश में ज़्यादा रहा है, खास करके पिछले कुछ महीनों से। फरवरी की बात करें तो फूड प्राइस की वजह से ही रिटेल इन्फ्लेशन ज़्यादा रहा है। अब क्या होता है कि जो रिटेल इन्फ्लेशन नापने के लिए जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होता है तो उसका 40% जितना वेट जो है वो फूड से होता है। अगर फूड की प्राइस ज़्यादा है तो सीपीआई ज़्यादा रहेगा, क्योंकि एक लायन शेयर कहते हैं, ज़्यादातर 40% जितना है तो एक ज़्यादा इंपैक्ट जो है वो फूड की प्राइस जो है वो सीपीआई पर करती है। तो this is the main reason कि सीपीआई जो है वो ज़्यादा रहा।
इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि जो पिछले कुछ समय से जो इंटरेस्ट रेट जो है उनको इंक्रीज किया गया, तो अब ये सिस्टम में काम कर रहे हैं। देखिए, आज जो रेट को चेंज नहीं किया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि ऑन the spot एक ही दिन में इसकी इंपैक्ट हमें देखने को मिलेगी। ये सेंट्रल लेवल पर या फिर एक you know apex level पर डिसीजन लिया गया है, तो इसकी इंपैक्ट धीरे धीरे करके कुछ महीनों के अंदर हमें देखने को मिलेगी। तो same thing goes with past interest rates hike, कि जब इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज किया गया तो ऐसा नहीं है कि दूसरे दिन से ही इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगा, धीरे धीरे करके दो तीन महीने के बाद इनकी इंपैक्ट जो है वो हमें देखने को मिलती है। और शक्तिकांता दास ने ये भी बताया कि जब भी ज़रूरत होगी, कंडीशंस अगर चेंज होगी तो आरबीआई जो है वो अपनी टैक्टिक्स को भी चेंज कर सकता है। इसी के साथ साथ जो रिवर्स रेपो रेट है, लेंडिंग रेट है, एमएसएफ है, तो इन सारी चीज़ों को अनचेंज रखा गया है। इकोनॉमी की बात करें तो reserve bank of india की एमपीसी ने अपने स्टेटमेंट में, जो प्रेस मीडिया स्टेटमेंट है, तो उन्होंने ये बताया है कि आरबीआई के हिसाब से जो एनालिसिस है आरबीआई का, उसके हिसाब से इकोनॉमी जो है उसमें एक्सपांशन होगा, ग्रोथ होगा और इन्फ्लेशन जो है वो थोड़ा बहुत कंट्रोल में आ जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा कि विंटर सोन क्रॉप्स जो हैं वो जब मार्केट में अब तैयार हो चुके हैं, तो अब मार्केट में जब ये जो रबी फसल है वो मार्केट में जैसा जैसा आने लगेगी वैसे वैसे फूड की प्राइस जो है वो कम होगी, फूड की प्राइस कम होगी तो सीपीआई जो है वो कम आएगा, राइट। दूसरे जो डेवलप्ड देश हैं उनकी क्या सिचुएशन है? यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने रेपो रेट को इंक्रीज किया, फेडरल रिजर्व ने यानी कि यूएसए की जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने भी रेपो रेट को इंक्रीज किया। दूसरी कुछ ऐसी इकोनॉमीज है जैसे कि बैंक इंडोनेशिया, फिर रिजर्व बैंक ऑफ ऑस्ट्रेलिया, तो उन्होंने अपनी जो अपने जो इंटरेस्ट रेट है या फिर बेंचमार्क रेट है तो उनको चेंज नहीं किया है। तो भारत ने इस क्लब को ज्वाइन किया है इस बार, राइट, हमने भी इसको चेंज नहीं किया है। सेंट्रल गवर्नमेंट को रिपोर्ट देना पड़ता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है उनको कॉन्फिडेंस में रखना पड़ता है सेंट्रल गवर्नमेंट को, और बताना पड़ता है कि हम क्या क्या चीज़ें कर रहे हैं जिससे आपने जो टारगेट दिया है उस टारगेट को हम अचीव कर सकें। और ये भी बताया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सेंट्रल गवर्नमेंट को कि अभी जो प्रायोरिटी है वो यही है कि इन्फ्लेशन जो है उसको हम कंट्रोल में लेकर आए। और ये भी बताया है कि जो डिसइन्फ्लेशन है, जैसे कि इन्फ्लेशन जो कम होगा तो वो एक साथ नहीं होगा, वो धीरे धीरे करके होगा और प्रोट्रैक्टेड हो गया, यानी कि अभी जो ये नया साल चल रहा है 2023-24 वाला साल जो है, तो लगभग पूरा साल जो है तो उसमें कर उसमें धीरे धीरे करके ये स्प्रेड है कि धीरे धीरे करके स्प्रेड होते हुए धीरे धीरे इन्फ्लेशन जो है वो कम हो जाएगा।
यही जो स्टेटमेंट है, इस स्टेटमेंट पर हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने reserve bank of india के डिसीजन को welcome किया है और उन्होंने ये भी बताया है कि इन्फ्लेशन रेट जो है उसको सिक्स परसेंट या फिर उससे कम करने की पूरी कोशिश की जा रही है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक और यूक्रेन वॉर की वजह से जो इन्फ्लेशन है वो थोड़ा ज़्यादा हो गया था, लेकिन अभी पूरी कोशिश की जा रही है। और उन्होंने ये भी बताया कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो बहुत ही प्राइस सेंसिटिव और रिस्पॉन्सिव है कि अगर प्राइस बढ़ जाती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट एक्टिव हो जाती है। फॉर एग्जांपल, अगर जो भी चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं तो वो सारी चीज़ों में अगर प्राइस इंक्रीज होती है तो कस्टम्स ड्यूटीज़ जो हैं वो सरकार कम कर देती हैं, खाने पीने की चीज़ों पर सब्सिडीज़ इंक्रीज कर देती हैं ताकि जितना हो सके उतना इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट हमारी इकोनॉमी पर कम हो। And that's basically everything in today's discussion, dear friends. I hope आज की इस डिस्कशन से आपको एक क्लैरिटी मिली होगी कि क्या चीज़ें हुई, क्या डिसीजन लिया गया, and that's basically everything, right? Thank you very much for watching this video. आपको ये वीडियो कैसा लगा? Do let me know in the comment section. Thank you very much for your love and support. God bless you all always. Stay curious. Jai Hind.